इस वीडियो में MP Police Constable का प्रीवियस ईयर का हम लोग सेट देख लेते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, लुप्त अक्षर अथवा अक्षरों को चुनकर श्रृंखला को पूरा करना। देखिए यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, कौन सा अल्फ़ाबेट आएगा तो कर लेते हैं, एक एक पंक्ति को लेकर चलते हैं। पहले पंक्ति में देखिए के से बनाते हैं एन, के का अल्फ़ाबेट कोड होता है ग्यारह, एन का कोड होता है चौदह और एच का होता है आठ। पहले ग्यारह से चौदह बना तो आपका क्या हुआ, तीन जुड़ा, और चौदह से आठ बना तो छः घटा। अब दूसरी पंक्ति को देख लेते हैं, पी का कोड होता है सोलह, पी का होता है बीस और एल का होता है बारह। देखिए सोलह से बीस बना तो तो आपका चार जुड़ा, और साथ में बीस से आठ बना, बीस से बारह बना तो आठ घटा। मतलब ऊपर तीन पहले जुड़ा था उसका दो गुना छः घट गया, फिर चार घटा, चार जुड़ा उसका दो गुना आठ घट गया। अब नीचे देख लेते हैं, आई का होता है नौ, एन का होता है चौदह। तो देखिए नौ से चौदह बनने में क्या हुआ, पाँच। तो अब आगे क्या होगा, इसका दो गुना कर देंगे, पाँच दूनी दस, दस घटा देंगे, चौदह में से दस घटाएंगे तो आपका कितना आ जाएगा, चार। तो यहाँ पर अल्फ़ाबेट आ जाएगा डी, तो ऑप्शन है इज़ राइट आंसर। अगला जो क्वेश्चन है बहुत ही सिंपल सा है, यदि टीचर को इससे कोडित किया जाता है तो प्रॉब्लम को कैसे कोडित किया जाएगा। टीचर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, T E A C H E R. T का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है बीस, ई का कितना होता है पाँच, ए का कितना होता है एक, सी का होता है तीन, एच का अल्फ़ाबेट कोड होता है आठ, ई का होता है पाँच, आर का होता है अट्ठारह। इससे आपका क्या बनना है, इससे आपका वी, जी, सी, ई, जे और जी टी बन रहा है। अब इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। वी किसका होता है बाईस का, जी का कोड क्या होता है सात, सी का कोड कितना होता है तीन, ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच, जे का होता है दस, जी का होता है सात और टी का होता है बीस। तो देखिए बाईस, बीस से बाईस बना कितना जोड़ा दो, पाँच से सात बना कितना जोड़ा दो, एक से तीन बना कितना जोड़ा दो, तीन से पाँच बना कितना जोड़ा दो, आठ से दस बना कितना जोड़ा दो, पाँच से सात बना कितना जोड़ा दो, अठारह से बीस बना कितना जोड़ा दो। सभी में दो दो जुड़ रहा है। यही तरीका प्रॉब्लम के अल्फ़ाबेट कोड में लगाएंगे। तो हम लोग प्रॉब्लम के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, P R O V L E M. P का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है सोलह, आर का होता है अट्ठारह, ओ का होता है पंद्रह, बी का अल्फ़ाबेट कोड होता है दो, एल का होता है बारह, ई का होता है पाँच, एम का होता है तेरह। सभी में दो दो जोड़ देते हैं। सोलह में दो जोड़ा तो आपका आया अठारह, अठारह में दो जोड़ेंगे तो आएगा बीस, पंद्रह में दो जोड़ देते हैं तो आएगा सत्रह, दो में दो जोड़ेंगे तो आएगा चार, और बारह में दो जोड़ देते हैं तो आएगा चौदह, फिर पाँच में दो जोड़ देते हैं तो आएगा सात, और तेरह में दो जोड़ेंगे तो आ जाएगा पंद्रह। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। अठारह का कितना कोड होता, किसका अल्फ़ाबेट कोड होता है? आर का। बीस किसका होता है? टी का। सत्रह होता है क्यू का। चार अल्फ़ाबेट कोड किसका होता है? डी का। चौदह होता है एन का। सात फिर जी का होता है और पंद्रह होता है ओ का। ये जो अल्फ़ाबेट हैं यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं? Option B, option B is right answer. Next question देख लेते हैं। जतिन पूरब की ओर चलना शुरू करता है और 25 मीटर दूरी तय करता है। देखिए स्टार्टिंग पॉइंट ये मान लेते हैं, पूरब दिशा इधर होती है, कितना चलता है? 20 मीटर की दूरी तय करता है। आगे कहता है फिर वह बाईं ओर मुड़ जाता है और 15 मीटर चलता है। तो यहाँ से आपका बायां क्या होगा? ऊपर की तरफ। कितना चलता है? 15 मीटर। उसके बाद वह दाईं ओर मुड़ता है और 25 मीटर चलता है। तो यहाँ से आपका दायां क्या हो जाएगा? इधर तरफ। कितना चलता है? 25 मीटर। उसके बाद फिर से वह दाईं ओर मुड़कर 15 मीटर चलता है। तो यहाँ से आपका दायां क्या होगा? नीचे की तरफ। कितना चलता है? 15 मीटर। जतिन आरंभ स्थल से कितनी दूर है? देखिए स्टार्टिंग पॉइंट ये, लास्ट पॉइंट ये, और ये दूरी तो हमें पता है 20 मीटर है। ये दूरी कितनी होगी? ऊपर देखिए 25 है तो ये भी 25 हो जाएगी। तो 20 और 25 कितना हो जाएगा? 45 metre. Option D is right answer. Next question है, निम्नांकित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में नहीं है? ऑप्शन ए बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान। निम्नांकित में से किस राज्य में विधान परिषद मौजूद है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। अगला है, वेटरिनरी साइंस यूनिवर्सिटी निम्न शहर में स्थित है। तो कौन से शहर में स्थित है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी जबलपुर। भारत में भारतीय नागरिक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन बी 21 अप्रैल को मनाया जाता है। चेनानी नासरी सुरंग की अनुमानित लंबाई क्या है?
ऑप्शन ए नौ किलोमीटर। इंटरनेट और मोबाइल एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये हो चुका आपका पुराना क्वेश्चन। पहले जो नियुक्त किए गए थे तो वो किए गए थे ऑप्शन सी राजन आनंदन। लेकिन हाँ, वर्तमान में कौन है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि क्या हो सकता है। ओके, शब्द अंडर कटिंग इससे संबंधित है, हॉकी। भारत का सबसे लंबा नदी पुल ढोला सदिया का नाम बदलकर रखा गया है, option A Bhupen Hazarika bridge. अगला देख लेते हैं, भारत में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री कौन थे? ज्योति बसु। मध्य प्रदेश की राज्य क्रीड़ा क्या है? मलखंभ। अभिनव भारत निम्न में से निम्न के द्वारा संगठित किया गया था, वीर सावरकर। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष का नाम क्या है? मीरा कुमार। भौगोलिक रूप से मध्य प्रदेश देश का सबसे बड़ा राज्य है, दूसरा। अगला है लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा करना है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कर लेते हैं गाइस हम लोग। तो लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को कैसे पूरा करेंगे? सबसे पहले एक से दो बनाते हैं। एक से दो बनाया, दो का मल्टीप्लाई हुआ। दो से तीन बनाया तो दो में तीन बटे दो का मल्टीप्लाई हुआ। दो से दो कट जाएगा, आपका आ जाएगा तीन बटा दो। अब तीन से छः बनाते हैं, फिर आपका दो का मल्टीप्लाई हो जाता है। फिर छः से नौ बनाते हैं, फिर आपका तीन बटे दो का मल्टीप्लाई। ओके, दो से छः कटेगा तीन, तीन तिरका नौ। अब देखिए नौ से अठारह बनाया, फिर क्या हुआ, दो का मल्टीप्लाई। एक चीज़ कॉमन चल रही है इसमें, दो का मल्टीप्लाई, फिर तीन बटे दो, फिर दो का मल्टीप्लाई, फिर तीन बटे दो, फिर दो का मल्टीप्लाई, आगे क्या होगा तीन बटे दो का अठारह में तीन बटे दो का मल्टीप्लाई कर लेते हैं। दो से अठारह करते हैं नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सत्ताईस। फिर सत्ताईस में दो का मल्टीप्लाई होगा तो अगली संख्या आ जाएगी चौवन। कंडीशन सेटिस्फाइड, तो आपका आंसर आ जाएगा सत्ताईस। Option B is right answer. अगला है लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा करना है। देखिए तीन से छः बनाया, दो का मल्टीप्लाई, छः से अठारह बनाया, तीन का मल्टीप्लाई, अठारह से बहत्तर बनाया, चार का मल्टीप्लाई। संख्या बढ़ती जा रही है, दो तीन चार, अब होगा पाँच का मल्टीप्लाई बहत्तर में। पाँच दूनी दस, हासिल लगा एक, पाँच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस, तो आपका आंसर आ जाएगा तीन सौ साठ। Option B is right answer. अगला है लुप्त संख्या चुनकर श्रृंखला को पूरा करना है। देखिए चार से पाँच बनाया तो आपका कितना जुड़ा एक, पाँच से नौ बनाया कितना जुड़ा चार, नौ से अठारह बनाया कितना जुड़ा नौ, अठारह से चौंतीस बनाया कितना जुड़ा सोलह।
अब देखिए एक एक होता है एक का स्क्वायर होता है, चार होता है दो का स्क्वायर होता है, नौ जो होता है ये तीन का स्क्वायर होता है, सोलह होता है चार का स्क्वायर। आगे अब किसका स्क्वायर होगा? पाँच का स्क्वायर, और पाँच का स्क्वायर कितना होता है? पच्चीस। इस पच्चीस को हम लोग चौंतीस में जोड़ देते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है, तो जोड़ देते हैं नौ और पाँच, उनसठ आपका आंसर आ जाएगा। तो option D is right answer. Next है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो कि दिए गए कथनों निष्कर्षों के बारे में सही है। कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन है। कथन आपका कहता है कुछ चोर डाकू हैं, तो चोर का कुछ हिस्सा आपका डाकू में चला जाएगा और सभी सेंधमार क्या हैं? डाकू। सारे सेंधमार क्या हो जाएंगे? डाकू। तो डाकू के अंदर सेंधमार आ जाएंगे। ओके, पूरा का पूरा सेंधमार समाहित हो जाएगा डाकू में। निष्कर्ष कहता है कुछ सेंधमार चोर हैं, तो सेंधमार का कोई भी हिस्सा चोर में नहीं जा रहा, तो पहला गलत। कुछ डाकू चोर हैं, तो देखिए डाकू का कुछ हिस्सा चोर में जा रहा है, तो दूसरा सही, तो इसके लिए हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। नेक्स्ट है, लिटिल मास्टर के नाम से ये प्रसिद्ध हैं, ऑप्शन ए सुनील गावस्कर। ओके, अगला एक विषम ज्ञात करना है। देखिए तीन को छोड़ के एक संख्या छोड़ के पाँच बनाते हैं, तीन से पाँच बनाए कितना जोड़ा? दो। फिर एक संख्या छोड़ के पाँच से आठ बनाते हैं, कितना जोड़ा? तीन। कितना जुड़ रहा है? तीन। अब ऊपर वाला देख लेते हैं, जीरो से सबसे पहले दो बनाते हैं, जीरो से दो बनाया तो आपका कितना जोड़ा? दो। फिर एक संख्या छोड़ के चार बनाते हैं दो से, कितना जुड़ा? दो। मतलब सभी में दो दो जुड़ रहा है। अब नौ को छोड़कर छः बनाते हैं, सभी में दो दो जुड़ रहा है। तो देखिए ऊपर दो दो जुड़ा तो नीचे भी दो दो जुड़ेगा। पाँच से आठ बन रहा है ये, तो पाँच में हमें केवल दो जोड़ना है, तो यहाँ पर आना चाहिए था कितना? आठ की जगह पर सात, लेकिन आ रहा है आठ। अब आगे भी देख लेते हैं दो जोड़ के, अब सात से नौ बनाते हैं तो इसमें भी कितना जोड़ा? दो। कंडीशन अप्लाई हो गई तो आपका गलत संयोजन हो जाएगा सात, सॉरी आठ, तो option D is right answer. अगला है उस संख्या का चयन कर जो समूह में अन्य से भिन्न है। तैंतालीस देखिए एक अभाज्य संख्या है, कैसी है? जो स्वयं से कटे और एक से कटे। तिरपन भी है आपकी एक अभाज्य संख्या, और लास्ट में तिहत्तर भी है एक अभाज्य संख्या, लेकिन तिरसठ जो है ये आपकी क्या है? एक भाज्य संख्या। ये तिरसठ से भी कट जाएगा, तीन से भी कटेगा, बहुत सी संख्या से कट सकता है। ओके, तो इसका आंसर आ जाएगा विषम जो हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा तिरसठ। Option A is right answer. अगला है नीचे दी गई श्रृंखला में संख्याओं का एक क्रम उपस्थित है, गलत संयोजन पहचानना है। कर लेते हैं गाइस। सबसे पहले जीरो से दो बनाया तो कितना जुड़ा? दो।
दो से छः बनाया, कितना जुड़ा? चार। छः से बारह बनाया, कितना जुड़ा? छः। बारह से तीस बनाया, कितना जुड़ा? आठ। बीस से तीस बनाया, कितना जुड़ा? दस। अब एक चीज़ देखिए, दो और चार के बीच डिफरेंस कितने का है? दो का। चार और छः के बीच दो का डिफरेंस, छः और आठ के बीच दो का डिफरेंस, आठ और दस के बीच दो का डिफरेंस। तो आगे भी दो का डिफरेंस होगा। इस दो को हम लोग दस में जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा बारह। इस बारह को तीस में जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा बत्तीस, सॉरी बयालीस आ जाएगा, लेकिन आ रहा है चौवालीस, तो गलत संयोजन हो जाएगा चौवालीस। Option C is right answer. अगला, नीचे दी गई श्रृंखला में संख्याओं का एक क्रम उपस्थित है, गलत संयोजन पहचानना है। देखिए छः से चौदह बनाते हैं तो छः में दो का मल्टीप्लाई बारह और दो को जोड़ दिया, कितना आ गया? चौदह। अब चौदह से तीस बनाते हैं, चौदह में दो का मल्टीप्लाई और दो को जोड़ दिया तो तीस आ गया। पीछे सभी में क्या हो रहा है? दो का मल्टीप्लाई और दो जोड़ रहे तो आगे भी होगा। तीस में भी दो का मल्टीप्लाई करते हैं और दो को जोड़ देते हैं तो तीस दूनी साठ और साठ और दो बासठ आना चाहिए बासठ, लेकिन आ रहा है चौंसठ। अब आगे भी अप्लाई कर लेते हैं, बासठ से एक सौ छब्बीस बनाते हैं तो बासठ में दो का मल्टीप्लाई और दो को जोड़ दिया, कितना आ जाएगा? एक सौ छब्बीस। कंडीशन अप्लाई होगी तो गलत संयोजन हो जाएगा चौंसठ। Option D is right answer. अगला क्वेश्चन है, यदि ग्रेटनेस को इससे कोडित किया जाता है तो गुडनेस को कैसे कोडित किया जाएगा? ग्रेटनेस के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, G R E A T N E double S. अब इनके अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। जी का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है? सात। आर का कितना अल्फ़ाबेट कोड होता है? अट्ठारह। ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच। ए का होता है एक। टी का होता है बीस। एन का अल्फ़ाबेट कोड होता है चौदह। ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच। एस का होता है उन्नीस। फिर एस का होता है उन्नीस। अब इससे आपका क्या क्या बन रहा है? इससे आपका बन रहा है H Q F Z U M F R T. अब इनके भी अल्फ़ाबेट कोड लिख देते हैं। एच का कोड कितना होता है? आठ। क्यू का अल्फ़ाबेट कोड होता है सत्रह। एफ का होता है छः और जेड का होता है अल्फ़ाबेट कोड छब्बीस। यू का कितना होता है? इक्कीस। एम का अल्फ़ाबेट कोड होता है तेरह। एफ का होता है छः। आर का होता है अट्ठारह और टी का होता है बीस। अब देखिए सात से आठ बना, कितना जुड़ा? एक। अठारह से सत्रह बना, एक घटा। पाँच से छः बना, एक जुड़ा। एक से छब्बीस बना, एक घटा। बीस से इक्कीस बना, एक जुड़ा। चौदह से तेरह बना, एक घटा। पाँच से छः बना, एक जुड़ा। उन्नीस से अठारह बना, एक घटा। उन्नीस से बीस बना, फिर एक जुड़ा। मतलब एक सीरीज़ चल रही, पहले एक जुड़ा फिर एक घटा, फिर एक जुड़ा फिर एक घटा। ये सीरीज़ हम लोग गुडनेस के अल्फ़ाबेट कोड में भी लगाएंगे, तो कर लेते हैं हम लोग।
सबसे पहले गुडनेस के सारे अल्फ़ाबेट लिखते हैं। G double O D N E double S. देखिए जी का अल्फ़ाबेट कोड कितना होता है? सात। ओ का होता है पंद्रह, फिर ओ का होता है पंद्रह, डी का होता है चार, एन का होता है चौदह, ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच, एस का होता है उन्नीस, फिर एस का होता है उन्नीस। वही तरीका लगाते हैं, सबसे पहले एक जोड़ेंगे साथ में, आठ आ गया, फिर पंद्रह में एक घटाएंगे तो चौदह आ जाएगा, फिर पंद्रह में एक जोड़ेंगे सोलह आ जाएगा, फिर चार में एक घटाएंगे तो तीन आ जाएगा, चौदह में अब एक जोड़ेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, फिर पाँच में एक घटाया चार आ जाएगा, उन्नीस में एक जोड़ा बीस आ गया, और उन्नीस में फिर एक घटाया अठारह आ गया। अब इनके अल्फ़ाबेट लिख देते हैं। आठ किसका होता है? एच का, चौदह होता है एन का, सोलह होता है पी का, तीन होता है सी का, पंद्रह होता है ओ का, चार होता है डी का, बीस होता है टी, अठारह होता है आर का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा ये आ रहे हैं ऑप्शन सी में। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। यदि कैंसल्स को इससे लिखा जाता है तो फैशन को कैसे लिखा जाएगा, कैसे कोडित किया जाएगा। कैंसल के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं, C A N C E L S, numbering दे देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। टोटल अल्फ़ाबेट कितने हैं? सात। इससे आपका क्या बन रहा है? सी एल ई फिर सी एन ए एस। तो देखिए सी का ऊपर हम लोगों ने माना था एक, तो एक इधर आ गया आपका। अब एल की बारी है, एल का क्या माना है? छः, तो छः इधर लिख दिया हम लोगों ने। अब ई का कितना माना है? पाँच, पाँच लिख दिया। तो सी का क्या माना है? चार, चार लिख दिया। एन का क्या माना है? तीन, तीन लिख दिया। ए का क्या माना है? दो, दो लिख दिया। और एस का माना है सात। इन्हीं नंबरों के आधार पर हम लोग फैशन के अल्फ़ाबेट सेट करेंगे। तो F A S H I O N, इनमें भी नंबरिंग दे देते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः और सात। ओके, अब कर लेते हैं। ऊपर सबसे पहले किसका नंबर आया था? एक का, तो एक यहाँ पर किसका है नीचे फैशन में? एफ का, तो एफ लिख दिया। उसके बाद दो की बारी है, दो देखिए ऊपर किसका है? ए का था, तो दो यहाँ पर किसका है?
तो देखिए अगला नंबर जो था ऊपर छः का था, तो छः देखिए यहाँ पर किसका है, ओ का, तो यहाँ पर ओ लिख देते हैं। अगली बार ऊपर किसकी थी, पाँच की, तो पाँच यहाँ पर किसका है, आई का, तो आई लिख दिया। उसके बाद किसकी बारी थी, चार की, चार किसका यहाँ पर, एच का, एच लिख दिया। उसके बाद था तीन का, तीन किसका था, एस का, यहाँ नीचे, तो एस लिख दिया। उसके बाद सात की बारी थी, सॉरी, उसके बाद थी आपकी दो की बारी, दो किसका था, ए का यहाँ पर था, तो यहाँ पर दो किसका है, ए, तो ये यहाँ लिख दिया। उसके बाद है सात की बारी, सात यहाँ पर किसका माना है, एन का। ये जो अल्फ़ाबेट मिले यही आपका आंसर हो जाएगा। और ये कौन से ऑप्शन में आ रहे हैं, ऑप्शन ए। तो देखिए गाइस ऑप्शन ए नहीं होगा आपका, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा नीचे की तरफ, F O I H S A N, तो option A is right answer. देखिए जैसे कि ऊपर नंबर सेट किए थे उन्हीं नंबरों के आधार पर फैशन के अल्फ़ाबेट हमें सेट करने थे। अगला क्वेश्चन है, एक कोड भाषा में, एक खास कोड भाषा में इसका अर्थ है रोजेज आर ब्लू, इसका अर्थ है रेड फ्लावर्स, इसका अर्थ है फ्लावर्स आर वेजिटेबल्स। तो हमें वेजिटेबल्स आर रेड फ्लावर्स को कैसे कोडित करना है ये बताना है। सबसे पहले वेजिटेबल्स आपका नीचे आ रहा है, तो हम लोग सबके अल्फ़ाबेट कोड, जो अल्फ़ाबेट हैं, जो मतलब शब्द हैं, उनके हम लोग कोड देख लेते हैं क्या क्या कोड हैं। ओके, सबसे पहले हम लोग, सबसे पहले देखिए नीचे वेजिटेबल्स आर रेड, तो वेजिटेबल्स आपका यहाँ पर आ रहा है नीचे और कहीं नहीं आ रहा है। और उससे पहले हमें क्या मिला है, फ्लावर्स और आर. अगर हमें फ्लावर्स और आर के कोड पता चल गए तो हम वेजिटेबल्स का आर आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले फ्लावर्स आपका यहाँ पर आ रहा है, और कहाँ पर आ रहा है फ्लावर्स, आपका फ्लावर्स यहाँ पर आ रहा है। तो उनके अर्थ में क्या क्या काम आना है ये भी देख लेते हैं। तो उनके अर्थ में हमें मिल रहा है E E H, E E H, तो फ्लावर्स का कोड क्या हो जाएगा, ई ई एच। अब देखिए हम लोग किसका देख लेते हैं, आर. आर देखिए यहाँ पर आ रहा है और आर यहाँ पर आ रहा है। ओके, और उनके अर्थ में क्या क्या काम आना है वो भी देख लेते हैं हम लोग आसानी से। तो क्या मिल रहा है उनके अर्थ में, हमें मिल रहा है ई ई पी और ई ई पी। तो रेड का आर का कोड क्या हो गया, ई ई पी। अब रेड, रेड की बारी है, देखिए रेड यहाँ पर बचा हुआ है, कलर को थोड़ा सा अलग करते हैं। रेड देखिए यहाँ पर बचा हुआ है और उनके अर्थ में क्या बचा हुआ, के I S. तो रेड का अर्थ हो जाएगा के I S. अब हमें वेजिटेबल्स का निकालना है, तो देखिए लास्ट में वेजिटेबल्स बचता है, तो इसका कोड क्या हो जाता है, टी I am.
तो ये जो मिल गए यही आपका आंसर हो जाएगा। ओके, I hope आपको समझ में आया होगा। अगला है भारतीय विज्ञान कांग्रेस का एक सौ चारवां सत्र कब आयोजित, कहाँ पे आयोजित हुआ था? Option C Tirupati. देखिए कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन है। कथन कहता है सभी टीजर क्या है? पजल। सभी टीजर क्या है? पजल। तो सारे टीजर क्या हो जाएंगे? पजल हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? पजल। और सभी पजल क्या हैं? टिकलर। क्या हो जाएंगे? टिकलर। अब निष्कर्ष कहता है सभी टीचर टिकलर हैं, सभी टीचर टिकलर हैं, बिल्कुल सही, क्योंकि टीचर जो सबसे छोटा ऑप्शन है और टिकलर सबसे बड़ा, टिकलर में ही समाहित है टीचर, तो पहला सही। दूसरा कहता है सभी टिकलर टीचर हैं, तो सबसे बड़ा है टिकलर, कुछ हो सकते हैं टिकलर टीचर लेकिन सभी नहीं हो सकते, दूसरा गलत, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। अगला क्वेश्चन कथन निष्कर्ष का फिर है, कुछ पत्थर पाँव हैं, पत्थर का कुछ हिस्सा पाँव में चला जाएगा, और सभी पत्थर क्या हैं? घड़ी। सारे पत्थर क्या हो जाएंगे? घड़ी। निष्कर्ष है कुछ पाव घड़ी हैं, तो देखिए पाव का कुछ हिस्सा घड़ी में जा रहा, पहला सही। दूसरा कहता है कुछ घड़ी पाव हैं, तो घड़ी का भी कुछ हिस्सा पाव में जा रहा, दूसरा भी सही। इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, निष्कर्ष एक और दो दोनों अनुसरण करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है भीमबेटका गुफाएं इसके लिए प्रसिद्ध हैं, तो ऑप्शन सी शैल चित्रों के लिए। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कथन निष्कर्ष का, सभी चौक बरो हैं, तो सारे चौक क्या हो जाएंगे? बरो हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? बरो। और कुछ बरो क्या है? कैमरे, कमरे, कैमरा, तो ऐसे बन जाएगा वेन डायग्राम। अब निष्कर्ष कहता है कुछ बरो चौक हैं, तो बरो का कुछ हिस्सा चौक में जा रहा है, तो पहला सही। दूसरा है कुछ कैमरा चौक हैं, तो देखिए चौक का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है कैमरे से, दूसरा गलत, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, thank you, धन्यवाद।